नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम DHAMMA DEEP में, जिसमें हम रोजाना चर्चा करते हैं पाली सूत्रों पर आधारित तथागत बुद्ध की जीवनी पर और उनके बताए उपदेशों पर। दर्शकों, आज हम चर्चा करेंगे प्रायश्चित एवं क्षमा पर, क्योंकि यह देखा जाता है कि अगर किसी व्यक्ति के साथ कुछ अप्रिय घटना घट गई है तो उसके मन में बदले की भावना उत्पन्न होती है। और आज के इस एपिसोड में हम इसी पर चर्चा करने के साथ-साथ हमारे में क्षमा की भावना कैसे जागृत हो उस पर और अपने जीवन में उसे कैसे उतारें, यह सब कुछ ध्यान क्रियाओं के बारे के साथ-साथ आपको बताया जाएगा। इस विषय पर मार्गदर्शन करने के लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं भंते कुशल सुमन जी। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ-साथ अनेक मंचों से बुद्धिज्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते कुशल जी मन जी का। भंते जी नमो बुद्धाय, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। सर्वप्रथम मेरे आचार्य श्री के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन, फिर मेरे उपाध्याय भंते के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन।
भंते जी, आपका फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपसे यह निवेदन करता हूं कि हमारे दर्शकों को प्रायश्चित एवं क्षमा के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दें।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका आरपी सिंह जी। बड़ा सुंदर प्रश्न पूछा गया है। हमारे दर्शक जानना चाहते हैं कि ये जो बदले की भावना है इसे कैसे कम की जाए। तो मेरे दर्शकों, जब कोई व्यक्ति एक शील और सदाचार का जीवन जीने में असफल हो जाता है, जब वह शील और सदाचार का जीवन जीने में असफल हो जाता है, तो तब उसके मन में स्वाभाविक सी बात है कि आत्मग्लानि उत्पन्न होती है।
अब आत्मग्लानि किस रूप में उत्पन्न होगी? तो जब वे एकांत में रहेगा तो जो भी उसने शरीर के माध्यम से या वाणी के माध्यम से जो भी अकुशल कर्म किया है, उसकी स्मृतियाँ उसे तंग करती हैं, परेशान करती हैं और उन बातों को याद करके उसके मन में आत्मग्लानि होती है और उसे एहसास होता है कि उसे उस प्रकार से किसी के साथ नहीं व्यवहार करना चाहिए था, नहीं बोलना चाहिए था। और इस प्रकार की आत्मग्लानि जब होती है तो व्यक्ति इससे छुटकारा पाने के लिए नाना प्रकार के माध्यमों का इस्तेमाल करता है। तो उनमें से एक प्रकार तो हुआ प्रायश्चित करना। प्रायश्चित का अर्थ ये होता है जब कोई व्यक्ति किसी का किसी का अहित करे, किसी का बुरा करे जाने या अनजाने में, तो उसका जब उसे एहसास हो कि उसने गलत किया, तो उस एहसास होने पर अब वो जो गलत हो चुका है उसको अब सुधारने के लिए जो प्रयास करता है, जो वो उसमें प्रयत्न करता है, तो उस प्रयास को, उस प्रयत्न को कहा जाता है प्रायश्चित, क्योंकि अब उसे एहसास हो गया है कि उसने कुछ गलत कर रखा था। और क्षमापना क्या होता है? तो क्षमापना होता है कि किसी ने आपका, किसी ने अगर हमारा जाने अनजाने में अहित किया हो तो उसे हम माफ़ करते हैं। जब हम उसे माफ़ करते हैं तो इसे कहा जाता है कि क्षमापना भावना या क्षमा। प्रायश्चित, प्रायश्चित का विषय बड़ा बड़ा गहन है, इसको समझना उतना ही कठिन है मगर इसका अभ्यास काफ़ी सरल है। तथागत बुद्ध क्या कहते हैं इस विषय में? तथागत बुद्ध कहते हैं कि जो भी अकुशल कर्म हमारे द्वारा किसी के प्रति किया गया, चाहे वो वाणी के रूप से या शरीर के रूप से, जो हो गया सो हो गया, अब उसे बदला नहीं जा सकता। मगर एक व्यक्ति जो बीती हुई बात है उसके प्रति एक ग्लानि उत्पन्न करता रहे और गांठें बांधता रहे, ऐसा करना उसके आध्यात्मिक मार्ग में बहुत बड़ा बाधक सिद्ध होता है। तो क्या करना है उस व्यक्ति को? उस व्यक्ति को जब एहसास होता है कि उसके द्वारा मान लेते हैं शरीर के रूप से किसी को हिंसा पहुंचाया है या किसी की चोरी की है या इत्यादि कुछ भी ऐसा किया है जिससे किसी और व्यक्ति को हानि पहुंचा है, तो वे उस चीज़ को स्वीकार करता है और एक संकल्प लेता है कि मैं आज के बाद इस प्रकार का कोई काम नहीं करूंगा, इस प्रकार का कोई कर्म नहीं करूंगा जिससे कि किसी व्यक्ति को मैं शारीरिक रूप से हानि पहुंचाऊं।
अब दूसरा, एक तो शारीरिक हो गया, दूसरा होता है वाचिक। तो व्यक्ति को ये भी ध्यान देना है कि सिर्फ शरीर के कर्म के द्वारा ही हम किसी का अहित नहीं करते, हम अपने वाणी के कर्म के द्वारा भी लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो हमें समय-समय पर अपने वाणी पर संयम रखना होगा और ऐसे कोई भी शब्द नहीं कहने होंगे जिससे कि किसी के दिल को ठेस पहुंचे। तो वाणी के कर्म किस रूप में हो सकते हैं? वाणी के कर्म जैसे झूठ बोलना, या नहीं तो बेतुकी बातें करना, खाली बैठे हैं बस बेतुकी फिजूल की बातें करना, या नहीं तो इधर की बात जब हम उधर करते हैं, या नहीं तो कटु शब्दों का इस्तेमाल करना, या लोगों के बीच में हमारी वाणी के द्वारा कुछ ऐसे शब्द कह के लोगों के बीच में फूट पैदा करना, ये सारे अकुशल वाणी कर्म हैं, इनको नहीं करना चाहिए। तो जब कोई व्यक्ति को एहसास होता है कि उसके वाणी के द्वारा कुछ ऐसे कर्म किए गए, तो वह पूर्ण तरीके से प्रयास करता है, संकल्प लेता है कि वे इस प्रकार के कोई कर्म भविष्य में नहीं करेगा। तो ये संकल्प ही अपने आप में पर्याप्त है। इसके बिना वो सिर्फ ग्लानि में डूबा रहे कि मेरे से ये हो गया वो हो गया और उसको सुधारने का प्रयास ना करे, फिर तो गलत दिशा में चला गया। जो बीत गया सो बीत गया, उसके लिए कुछ किया नहीं जा सकता। मगर जो आने वाला भविष्य है उसमें जो कर रखा है इस प्रकार के कोई कर्म ना करे जिससे कि उसे और आत्मग्लानि हो। तो ये था प्रायश्चित का विषय। अब क्षमापना क्या हुआ? तो क्षमापना वो है जब हमें कोई परेशान करता है, जाने या अनजाने में, शरीर के माध्यम से या वाणी के माध्यम से। तो हमें जब कोई व्यक्ति परेशान करता है उसके बावजूद हम उसे क्षमा करते हैं, तो ये कहलाता है क्षमापना। ये सिर्फ क्षमापना कभी-कभी लोगों तक ही सीमित नहीं रहता, हमें, हम कभी-कभी खुद को भी किसी बात के लिए क्षमा नहीं कर पाते। तो एक साधक को, एक व्यक्ति को ध्यान देना है कि वे खुद को भी क्षमा करे। उसने अगर कोई गलती कर रखी है जिसके वजह से वे खुद को जिम्मेदार है मानता है, तो अपने आप को भी उन बातों से मुक्त करे, खुद को क्षमा करे और आगे बढ़े और संकल्प ले कि इस प्रकार का कोई कर्म भविष्य में नहीं करेगा। तो ये जो व्यक्ति है, कोई भी व्यक्ति है, क्षमापना के दौरान उसके सामने एक बहुत बड़ा बाधा आके खड़ा हो जाता है। जब वह क्षमापना का अभ्यास करता है, किसी को माफ़ करने का अभ्यास करता है, तो सबसे बड़ी एक बाधा उसके जीवन में आती है बदले की। बदला ऐसी एक भावना है जिसके चलते एक आम मनुष्य लोगों को माफ़ नहीं कर पाता, अपने अंदर जलन रखता है, ईर्ष्या रखता है, घृणा रखता है, क्रोध रखता है और इस बदले की भावना में खुद भी जलता है और ऐसा कहता है कि सात जन्म तक मैं इस बात को नहीं भूलूंगा, मैं दस जन्म तक इस बात को नहीं भूलूंगा। मत भूल, किसको फ़र्क पड़ना है, किसी को फ़र्क नहीं पड़ना है। सात जन्म तक तुम खुद ही जलते रहोगे उस भावना में, दस जन्म तक तुम खुद ही जलते रहोगे उस भावना में। तो उसके बाहर कैसे निकला जाए? उसके बाहर निकलने के लिए एक व्यक्ति मैत्री का, करुणा का, साधना का अभ्यास करता है, निरंतर रूप से मैत्री, करुणा, साधना का अभ्यास करता है, तो धीरे धीरे नोटिस करेगा कि वे इस बदले की भावना से, इस क्रोध की भावना से, ईर्ष्या की भावना से निकलना अब उसके लिए आसान हो गया। तो इसीलिए कल के एपिसोड में जब मैंने आप सभी को ध्यान साधना सिखलाई, तो ध्यान साधना सिखलाते समय हमने साधना इस प्रकार से शुरू की थी। हमने सबसे पहले हमारे शरीर के मांसपेशियों को ढीला किया, बाद में हमने क्षमा याचना की। तो क्षमा याचना का अर्थ यही था कि पहले जो स्थूल रूपी शरीर है इसको ढीला कर लिया जाए, उसके बाद जब हम थोड़ा गहराई में उतरें तो मन में भी जहाँ कहीं हलन चलन हो, जहाँ कहीं तनाव हो, उसे इस क्षमा याचना के अभ्यास के द्वारा शांत किया जाए। तो जब ऐसा ऐसा इस इस साधना के दौरान हमने क्या किया था, उस क्षमा क्षमा याचना साधना के दौरान तो हमने इस प्रकार से अभ्यास किया था कि जिस किसी ने भी जाने अनजाने में शरीर, वाणी, मन के माध्यम से मुझे दुख दिया हो, पीड़ा दी हो, कष्ट दिया हो, मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। जब ये हम जब हम ये इतने ही इतने ही शब्दों पे बार बार हमारा मन टिकाते हैं और कहते हैं कि जिस किसी ने भी जाने अनजाने में शरीर, वाणी, मन के माध्यम से मुझे दुख दिया, पीड़ा दी, कष्ट दिया, नुकसान पहुंचाया, उसे मैं क्षमा करता हूँ। बस इतना ही अभ्यास बार बार करता रहेगा तो देखेगा कि बदले की भावना से मुक्त होना शुरू हो गया। और उसी प्रकार से कहता है कि मैंने जिस किसी को भी जाने अनजाने में शरीर, वाणी और मन के माध्यम से पीड़ा दी हो, कष्ट दिया हो, दुख दिया हो, नुकसान पहुंचाया हो, वे सभी लोग मुझे माफ़ करें, क्षमा करें। तो ये अभ्यास आप करके देखेंगे अपने जीवन में, ये आपके जीवन में इतना बड़ा सुंदर परिवर्तन ले आएगा और आपका मन हल्का होना शुरू हो जाएगा। तो दोबारा से आज भी हम जिस प्रकार से हमने कल साधना की थी, ध्यान साधना, उसी प्रकार से हम आज भी ध्यान साधना करेंगे और उसमें हम शील का भी अंग वापस से उस पर भी ध्यान करेंगे और साथ में हम ये क्षमा याचना का भी अभ्यास करेंगे। तो आइए ध्यान साधना के लिए आप सभी लोग तैयार हो जाएं। तो सबसे पहले एक सुखपूर्वक और आरामदायक आसन में बैठें। ऐसा कोई भी आसन जिसमें आप बहुत से बहुत देर तक बैठ पाएँ और सुखपूर्वक हो, ऐसे आसन में आप विराजमान हो जाएं। अब अपने रीढ़ की हड्डी को सीधा कर लें और अपनी आंखें धीमे से बंद कर लें। ध्यान रखें कि जब तक हम लोग ध्यान साधना करने वाले हैं तब तक <clears throat> आपकी आंखें बंद रहेंगी। अब हम एक एक करके हमारे शरीर के सभी मांसपेशियों को ढीला करेंगे। तो सबसे पहले आप अपना सारा ध्यान अपने माथे पे ले जाएं और माथे में जहाँ कहीं भी तनाव हो वहाँ की मांसपेशियों को आप ढीला छोड़ दें। अब नीचे उतरते हुए अपने गालों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। फिर अपने जबड़े की मांसपेशियों को ढीला कर लें। अब अपने गर्दन की मांसपेशियों को ढीला कर लें। दोनों कंधों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। दोनों हाथों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। छाती की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पेट की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पीठ के <clears throat> ऊपरी हिस्से की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पीठ के निचले हिस्से की मांसपेशियों को ढीला कर लें। अब आपके कमर में जहाँ कहीं भी तनाव हो वहाँ की मांसपेशियों को भी ढीला कर लें।
दोनों जांघों की मांसपेशियों को ढीला कर लें और अंत में अपने दोनों पैरों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। तो इस प्रकार से आपका सारा बदन, सारा शरीर शांत, तनाव से मुक्त रहे, एकदम रिलैक्स्ड रहे। अब अपना सारा ध्यान अपने सांसों पे केंद्रित करें और हर सांस, हर आती जाती सांस गहरी शांति की अनुभूति कराती रहे। हर सांस गहरी शांति की अनुभूति कराती रहे और एक एक सांस लेते हुए आपका सारा बदन शांत, रिलैक्स्ड हो। अब बदन के हल्के होने के बाद हम हमारे मन को हल्का करने के लिए क्षमा याचना का अभ्यास करेंगे। तो जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ, मेरे शब्दों को आप अपने मन ही मन में दोहराएं। तो क्षमा याचना का अभ्यास करने के लिए सबसे पहले इस प्रकार से मन ही मन में दोहराएं और हर शब्द का अनुभव करते रहें। मैंने जाने अनजाने में शरीर, वाणी या मन के माध्यम से किसी को दुख दिया हो, किसी को पीड़ा दी हो, किसी को कष्ट दिया हो, मैं उन सबसे क्षमा मांगता हूँ। <clears throat> मैं उन सबसे क्षमा मांगता हूँ। वे सब मुझे क्षमा करें। वे सब मुझे क्षमा करें। वे सब मुझे क्षमा करें। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ जिन्होंने मुझे जाने अनजाने में शरीर, वाणी और मन के माध्यम से दुख पहुँचाया हो, पीड़ा दी हो, कष्ट दिया हो। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ।
मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। और आज से, इसी क्षण से ये संकल्प लेता हूँ कि मैं किसी प्रकार की प्राणी हिंसा नहीं करूँगा, किसी को कष्ट नहीं दूंगा, किसी को दुख नहीं दूंगा, किसी को पीड़ा नहीं पहुंचाऊंगा। और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं अपने वाणी का दुष्प्रयोग नहीं करूँगा, जैसे कि झूठ बोलना, बेतुकी बातें करना, कटु शब्दों का इस्तेमाल करना, इधर की बात उधर करना, लोगों में कलह कराना, लोगों में फूट पैदा करना इत्यादि। इस प्रकार के किसी भी वाणी का दुष्कर्म नहीं करूँगा। और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं चोरी नहीं करूँगा, अर्थात अपने सामर्थ्य से जिस किसी भी पेशे में हो सही तरीके से धन इकट्ठा करूँगा, सही मार्ग पर चलते हुए धन इकट्ठा करूँगा। और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं अपने शादीशुदा जीवन में रहते हुए अपने पत्नी या पति के प्रति वफादारी निभाऊंगा और जिनकी शादी नहीं हुई है वे इस प्रकार से संकल्प लें कि वे अपने ब्रह्मचर्य जीवन का पूर्ण रूप से पालन करेंगे। और मैं ये संकल्प लेता हूँ कि मैं किसी भी प्रकार की नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करूँगा।
जैसे कि दारू पीना, ड्रग्स का सेवन करना इत्यादि किसी भी प्रकार की नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करूँगा। और इस संकल्प के बाद आपके शरीर के रोम रोम से मैत्री, करुणा की तरंगें बाहर की ओर प्रवाहित हों, उसके लिए इस प्रकार से अभ्यास करें। विश्व के सारे प्राणी सबका भला हो। विश्व के सारे दृश्य अदृश्य प्राणी सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। लोगों के जीवन से सारे दुख दूर हों, लोगों के दुखड़े दूर हों, उनके जीवन से सारे कष्ट दूर हों, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। सब्बे सत्ता सुखी होन्तु, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु। ये जो शांति का अनुभव मैंने किया है, ऐसा शांति का अनुभव करने का अवसर विश्व के सभी प्राणियों को ऐसा अवसर प्राप्त हो। सभी अपने दुखों से मुक्त हों। भवतु सब्ब मंगलम, भवतु सब्ब मंगलम, भवतु सब्ब मंगलम। सबका भला हो, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। सुखी हो, सुखी हो, सुखी हो।
भंते जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमें मुख्य विषय क्षमा और प्रायश्चित पर बहुत ही विशेष और ख़ास जानकारियाँ दी। इसके लिए फिर मैं आपसे एक बार आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ।
साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में बस इतना ही। अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उसके पहले आपको बताते चलें कि अगर आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन कोई सुझाव, शिकायत या संदेश भेजना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर आप भेज सकते हैं, या हमारी ईमेल आईडी Subharti Buddha at the rate Gmail dot com पर भी भेज सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप अपने मन में आई बात को दबाएंगे नहीं और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन अपने सुझाव या संदेश भेज हमें अपने प्रश्नों से अवगत कराएंगे और भंते जी का मार्गदर्शन प्राप्त करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह भंते कुशल सुमन जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।